नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Trending India News. बंगाल के बवाल में आपका स्वागत है। पश्चिम बंगाल में जैसे जैसे वोटिंग की तारीखें नज़दीक आ रही हैं, वैसे वैसे TMC और बीजेपी दोनों पार्टियां एक दूसरे पर हमलावर हो गई हैं और जहां पर mamata banerjee प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साध रही हैं, आज वहीं पर प्रधानमंत्री मोदी ने पुरलिया के रैली में जनता को संबोधित करते हुए दीदी पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा कि दीदी अब खेला ना होबे, अब खेला खत्म होबे और यहाँ पर विकास होबे। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने पुरलिया की रैली में आज जोरदार भाषण देते हुए mamata banerjee को घेरा और उन्होंने कहा कि दीदी आप जो है तुष्टिकरण की राजनीति करती हैं, आपके पार्टी के लोग तोलाबाजी, भ्रष्टाचार और कटमनी की बातें करते हैं। अब आने वाले 2 मई को आपका खेला खत्म हो जाएगा और यहाँ पर विकास करने वाले बीजेपी की सरकार बनेगी। और मैं जनता का उत्साह देखकर ये कह सकता हूँ कि 2 तारीख को आपका खेला खत्म होने वाला है, अब खेला ना होवे। जी हाँ दोस्तों, वहीं पर उन्होंने बटला हाउस एनकाउंटर को लेकर भी mamata banerjee पर जोरदार हमला कहा हमला किया और उन्होंने कहा कि दीदी का आजकल हृदय परिवर्तन हो गया है, वो मंचों पर चंडी का पाठ कर रही हैं और उसकी मेन वजह है कि उनको आपका उत्साह देखकर उनको अपनी हार दिखाई दे रही है, इसी वजह से उनका हृदय परिवर्तन हुआ है। पहले इसी बटला हाउस एनकाउंटर को लेकर दीदी ने कहा था कि ये एनकाउंटर फर्जी है और यदि ये सही हुआ तो मैं राजनीति से संन्यास ले लूँगी। अब वहीं पर इसी चीज़ को लेकर बीजेपी और प्रधानमंत्री मोदी mamata banerjee पर हमलावर हुए और अब बीजेपी ये डिमांड कर रही है कि दीदी अब राजनीति से आप संन्यास कब लोगी। वहीं पर उन्होंने अम्फान तूफान को लेकर भी mamata banerjee पर हमला बोला और उन्होंने कहा कि जहां पर केंद्र सरकार जो है लगी हुई थी आपकी सहायता करने पर, वहीं पर दीदी के लोग और ये बंगाल की सरकार ये कह रही थी कि यदि आप पहले हमारे पार्टी खाते में पैसा जमा कराओ फिर हम आपको अम्फान तूफान में हुई क्षति का मुआवजा देंगे। इसी पर जो है mamata banerjee ने भी पश्चिमी मिदनापुर में रैली करते हुए जो है बीजेपी और प्रधानमंत्री मोदी पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा कि अम्फान तूफान के बाद हमने जो है हजारों लोगों की सहायता की, लेकिन बीजेपी क्या कर रही है? वो तो सिर्फ हमारे विधायकों को पैसे से खरीद रही है। प्रदेश के सैकड़ों होटल जो है बीजेपी कार्यकर्ताओं से भरे हुए हैं, सैकड़ों फ्लाइटें जो है बीजेपी ने हायर कर रखी हैं और हेलीकॉप्टरों के बारे में तो पूछो मत। और इसी तरीके से mamata banerjee ने और हमला बोलते हुए बोला कि बीजेपी ने अपनी पूरी फौज लगा दी है, लेकिन मैं झुकने वाली नहीं हूँ। मैं अपना सिर्फ सिर्फ जनता के सामने झुकाऊंगी, मैं बीजेपी के सामने अपना सिर नहीं झुकाऊंगी। तो दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि अब बंगाल की राजनीति जो है पूरे तरीके से अपने शबाब पर है और TMC और बीजेपी दोनों पार्टियां जोरदार तरीके से एक दूसरे पर हमलावर हो चुकी हैं। इसके साथ ही जो है बीजेपी ने आज अपने 148 उम्मीदवारों के सूची जारी कर दी है और अब इसके साथ जो है बंगाल का बवाल पूरी तरीके से अपने शबाब पर है। दोस्तों, मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि रामायण के अरुण गवली ने भी आज जो है बीजेपी ज्वाइन कर लिया है। और वहीं पर आज सबसे बड़ी खबर ये भी है कि TMC के सांसद और शुभेंदु अधिकारी के पिता शिशिर अधिकारी आज जो है प्रधानमंत्री मोदी से उन्होंने मुलाकात की। तो दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि बंगाल का चुनाव अब किस ओर मुड़ रहा है और अब ये ऐसा लगने लगा है कि mamata banerjee ये जान चुकी हैं कि उनकी हार निश्चित है। इसी वजह से जो है mamata banerjee लगातार इमोशनल कार्ड, चांडी का पाठ और अपने आप को विक्टिम साबित करने में लगी हुई हैं, लेकिन उनको इसका कोई फ़ायदा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि जिस तरीके से पुरलिया की रैली में प्रधानमंत्री मोदी की स्पीचेज पर जनता जय श्री राम जय श्री राम के नारों के साथ जोरदार तालियों से उनका स्वागत हो रहा था, इससे यह प्रतीत होने लगा है कि यह परिवर्तन निश्चित है। लेकिन बंगाल के बवाल में किसके सिर पर ताज सजेगा ये तो आने वाला 2 मई बताएगा, लेकिन जिस तरीके से जो है दोनों पार्टियां हमलावर हैं और दीदी के एक के बाद एक सिपा सलार जो है उनकी पार्टी छोड़कर बीजेपी का दामन पकड़ रहे हैं, इससे हवा का रुख साफ दिख रहा है कि बीजेपी का पड़ला पश्चिम बंगाल में भारी है और वो कहीं ना कहीं जो है जीत की तरफ अग्रसर हो रही है। जब से पश्चिम बंगाल में जो है चुनाव आयोग ने चुनाव की तारीखों का ऐलान किया है, इसके बाद से आज ये प्रधानमंत्री मोदी की दूसरी रैली थी। इसके पहले उन्होंने कोलकाता के परेड ग्राउंड में रैली की थी और आज जो है उन्होंने पुरलिया में रैली की है। और रैली में उमड़े जनसैलाब के मिजाज से यह लगने लगा है कि ममता दीदी का खेल अब खत्म होने वाला है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि दीदी भी अभी हार मानने को तैयार नहीं है। वो भी अपनी पूरी ताकत जो है उन्होंने झोंक दिया है और वो भी bhanga paye khela hobe के नारे के साथ जो है बीजेपी का मुकाबला कर रही हैं। और इस नारे पर भी आज प्रधानमंत्री मोदी ने चुटकी ली और उन्होंने कहा कि मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि दीदी की चोट जल्द से जल्द जो है ठीक हो जाए। लेकिन दोस्तों जो है इसके साथ प्रधानमंत्री मोदी ने ये भी कहा कि परिवर्तन निश्चित है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जय हिंद, जय भारत।